हेलो दोस्तों, आज मार्केट में एक अच्छी खासी गिरावट देखी गई, ठीक है। आप सभी लोग इसके विटनेस हो। स्मॉल कैप मिड कैप की अच्छी खासी धुलाई होती हुई नजर आई, ठीक है। और आप सोच रहे होंगे कि ये गिरावट हुई क्यों, ठीक है। दो चार रीजन है, हो सकता है वो रीजन में से हो, कुछ हो, बट मैं उससे रिलेटेड बात नहीं करूंगा, मैं रीजन से रिलेटेड बात नहीं करूंगा। मैं आपको बताऊंगा कि क्या हो सकता है नेक्स्ट, ठीक है। क्या यहाँ से मार्केट और ज़्यादा गिर सकती है, ये यहाँ से मार्केट में एक रैली की शुरुआत है जो, ठीक है, वो उसकी, उसका जस्ट आगाज हुआ है, ठीक है। अभी तो बहुत लंबी रैली चलने वाली है, वो होने वाली है, तो उससे रिलेटेड मैं आपसे बातें करूंगा, ठीक है। आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली हमने क्या किया है और हम आगे क्या करेंगे और क्या यहाँ पर अपॉर्चुनिटी आपके लिए ओपन हो गई है, क्या उन स्टॉक्स में अपॉर्चुनिटी ओपन हो गई है जहाँ पर आप पोजीशन लेना चाहते थे बट महंगे हो गए थे और अगेन पोजीशन लेने की बारी आ गई है, तो उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि I am small cap investor हमारे चैनल है, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे, जितना चीज़ों को सीखेंगे उतना पैसा बनेगा। और सीखने का तरीका है सबसे पहले वीडियोस, और वीडियोस के अलावा, ठीक है, आप क्या कर सकते हैं, आप हमारे कोर्स में ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर सकते हैं। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ओके, ये जानना है कि मार्केट में एग्जैक्टली हो क्या रहा है, कब निकलना है, कब नहीं निकलना है। बीस हजार रुपये का कोर्स है, एक बार कोर्स कंप्लीट किया, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market है, ऑनलाइन नोट्स है, और एक बार कोर्स करने के बाद याद रखिए एक साल का एक्सपीरियंस जो मैं बताऊंगा उसके अकॉर्डिंग सारे दुख को हर लेगा आपके stock MARKET को। और साथ में किसी को काम करना है और ऐसे स्टॉक्स आ गए हैं नीचे जो यहाँ से 50% और डबल और ट्रिपल भी होते हुए नजर आ सकते हैं, उन स्टॉक्स के बारे में जानना है और साथ में काम करना है तो आप इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो, साथ में मिलके काम कर सकते हो। बात करने का कुछ भी चार्जेस नहीं है, आपको अच्छा लगे तो हम कैरी ऑन करेंगे, अदरवाइज कोई परेशानी नहीं है। वीडियोज में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करने वाले हैं किस, किससे रिलेटेड कि मार्केट में आज आपने देखा एक अच्छी खासी मार्केट चल रही थी, ओके। हम सोच भी रहे थे कि मार्केट यहाँ पर अच्छा खासा परफॉर्म करती हुई नजर आएगी। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पर देखोगे तो डो जोन्स कल की डेट में लगभग दो सौ इक्यावन पॉइंट, ठीक है, 252 पॉइंट्स यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया था, ठीक है। और नजर आ रहा था कि मार्केट में शुरुआत अच्छी होगी और शुरुआत एग्जैक्टली अगर हम बात करें अच्छी हुई भी थी। ऐसा नहीं है कि मार्केट में शुरुआत अच्छी नहीं हुई। आप देखोगे तो एक गैप अप ओपनिंग होती हुई नजर आई, लगभग 100 से सवा सौ पॉइंट यहाँ पर मार्केट ऊपर ओपन होता हुआ नजर आया, बट ये सस्टेन नहीं करता हुआ और धीरे धीरे करके मार्केट में गिरावट हुई और वो गिरावट सीवर होते होते लगभग निफ्टी फिफ्टी में से 1.41 परसेंट, ठीक है, जो अडानी के शेयर चल रहे थे उनकी धुलाई पिटाई होती हुई नजर आई और दूसरे स्टॉक गिरे। दूसरे अगर हम स्मॉल कैप मिड कैप की देखें, दो दो ढाई ढाई तीन तीन परसेंट तक वो गिरते हुए नजर आए। क्या खत्म हो गई है रैली, क्या यहाँ पर आ, क्या रिट्रेसमेंट है, क्या है एग्जैक्टली, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने हिसाब से देखिएगा, बट मैं अपनी नॉलेज आपके साथ रखना चाहता हूँ। तो सबसे पहले हम देखें तो थोड़ी देर में डो जोन्स ओपन होने वाला है। डो जोन्स आपको क्लियर आइडिया देता हुआ नजर आएगा कि एग्जैक्टली क्या होने वाला है, ठीक है। अभी से लगभग बारह मिनट बाद वीडियो में अगर हम तब तक रहे तो डेफिनेटली मैं एक बार दिखा भी दूंगा कि एग्जैक्टली क्या चल रहा है, ठीक है। दूसरी बात हम देखें तो निफ्टी आप देखोगे एक तेजी में था, ठीक है। तेजी होने के बाद एक गिरावट होती हुई नजर आई, और क्या ये गिरावट टेम्परेली है या बार-बार होती है या कैसी है, ठीक है। निफ्टी में ये जो गिरावट है, ठीक है ना, बहुत बड़ी गिरावट है, इसे हमें बड़ी ही मानना पड़ेगा, क्योंकि आप देखोगे इतने सारे एक डेढ़ साल में तो इस तरीके की गिरावट नहीं होती हुई नजर आई। हाँ, बीच में जरूर इस तरीके की गिरावट यहाँ पर हुई थी, और वो तब हुई थी जब एक टॉप बनता हुआ नजर आया था और बॉटम ही बन रहा था इस टाइम, ठीक है। उस टाइम यहाँ पर एक गिरावट होती हुई नजर आई थी, उसके बाद कोई ऐसी गिरावट नहीं, बीच बीच में गिरावट होती रहती है, वो होती रहती है। दूसरी बात देखोगे तो यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर आपको ट्रेंड लाइन का यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था, मैंने आपको बताया भी था, और उसके बाद चीजें निकलने के बाद अब क्या हो सकता है उससे रिलेटेड मैं थोड़ा सा बात कर लेता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहली बात, गिरावट क्यों हुई और कहाँ तक हो सकती है, क्या लेवल है, वो सब चीज़ से रिलेटेड हम लास्ट तक बनेंगे। सबसे पहले मैं कुछ अच्छी चीज़ें आपको बता देता हूँ। <clears throat> अच्छी चीज़ें क्या है? अच्छी चीज़ ये है कि निफ्टी फिफ्टी ने तो ब्रेकआउट का बहुत पहले दे दिया था। आप यहाँ पर जाओगे, ठीक है, तो आपको पता चलेगा निफ्टी फिफ्टी ने जो ब्रेकआउट था, ठीक है ना, यहाँ पर दे दिया था जून में ही, जून 2023 में ही ब्रेकआउट दे दिया था। बट आपको पता चलेगा कि डो जोन्स का जो ब्रेकआउट हुआ है ना, डो जोन्स का ब्रेकआउट फिलहाल में हुआ है, ठीक है ना, अभी ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा है। तो आप इतने आसानी से इसे मत छोड़िएगा, ठीक है। इतने इतने अंग्रेजों ने इतना वेट किया है, ठीक है, वो यहाँ पर खत्म नहीं होने वाला। हाँ, यहाँ सर हो सकता है कि ये गिरावट हो और इसे दोबारा, ठीक है ना, 500 पॉइंट नीचे लेके आ सकते हैं। ये चीज 500 पॉइंट नीचे आती है, अपॉर्चुनिटी बनेगी, यहाँ से फिर भगाएंगे, और जब ये भगाएंगे अमेरिकन मार्केट भागेगा, तो ऐसा कोई मार्केट इंडिया, ऐसा इंडिया तो उससे भी अच्छा चल रहा है, ठीक है, तो इंडिया के मार्केट पीछे नहीं रहने वाले, ठीक है। वही चीज़ें यहाँ पर भी दिखाई दे रही है कि यहाँ पर गिर सकता है, ठीक है ना, यहाँ पर हो गया मेरे ख्याल से, और नहीं भी होता, ठीक है, अगर अमेरिकन मार्केट में गिरावट हो जाती है तो यहाँ पर भी थोड़ी बहुत गिरावट होगी, और गिरावट होने के बाद, ठीक है, कितने पॉइंट की यहाँ पर गिरावट और दिखाई देती है, तो इक्कीस हजार सात सौ, इक्कीस हजार एक सौ पचास चल रहा है, लगभग चार सौ पॉइंट की गिरावट और लगभग दो ढाई परसेंट यहाँ पर इंडेक्स और गिर सकता है। और जब गिर जाएगा तो ये ओवरसोल्ड जोन में चले जाएगा, और जब सॉरी ओवर अभी ओवरबॉट जोन में चल रहा था, और हम अपने क्लाइंटों को भी बता बार बार बता ही रहे थे कि ये जो गिरावट हुई है, ठीक है, यहाँ पर ये मार्केट ओवरबॉट जोन में चल रहा है, कभी भी यहाँ पर एक गिरावट हो सकती है, उसके लिए प्रिपेयर रहना है। बट ये गिरावट ही होगी, करेक्शन होगा, ये मत समझिएगा कि ये मार्केट का एंड हो चुका है, ठीक है। सबसे पहली बात ये है। दूसरी बात, पॉजिटिव चीज मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। क्या चीज मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपको पता चला है world's biggest ETF see record 21 billion dollar of flows on stock rally. तो जो ये रैली हुई है ना डो जोन्स में, ठीक है, इस ऐसी एस एन पी 500 एक इंडेक्स है, ठीक है, आप यहाँ पर देखेंगे ना एस एन पी 500 यहाँ पर डालेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि एक इंडेक्स है, उसमें लगभग आ, कितना यहाँ पर आप देखिए 21 बिलियन डॉलर का यहाँ पर इनफ्लोज होता हुआ दिखाई दिया है। यहाँ पर देखिए ETF rank in 20.8 billion on Friday. तो फ्राइडे को इनके जो ETF है एस एन पी 500 में, उसमें 20.8 बिलियन डॉलर का इन्फ्यूज हुआ है। जब यहाँ पर इन्फ्यूज हुआ है, ठीक है, तो मार्केट को डो जोन्स वाले नहीं छोड़ने वाले। जब ये नहीं छोड़ने वाले तो इंडियन मार्केट कहीं नहीं जा रही। मैं फिर बार बार वही चीज़ कह रहा हूँ कि कहीं ना कहीं इंटर रिलेट है, बस ये है महंगा हो जाता है तो उसे कम करते हैं, फिर भगाते हैं, फिर कम करते हैं, वही चीज़ें यहाँ पर चलती हुई नजर आती है। तभी तो हायर हाइज हायर टॉप बनेंगे, तभी तो शेयर ऊपर जाएंगे, वही तभी तो तेजी होती हुई नजर आएगी, तो वही सीखिए। दूसरी बात, क्या गिरावट में किसी ने बेचा है, क्या एफ आईज यहाँ पर बेच के निकल गए? तो आंसर इज यस, थोड़ा सा बेचा है। कितना? तेरह। नेट सेलिंग की अगर मैं बात करूं 1300 करोड़, और 1300 करोड़ से पहले वो यहाँ पर बेच चुके हैं। यहाँ पर इसी साल इसी महीने में इन्होंने सत्ताईस सत्ताईस हजार करोड़ रुपए का माल खरीदा है। जब सत्ताईस हजार करोड़ का माल खरीदा है और ये थोड़ा बहुत यहाँ पर बेच दिया 1300 करोड़, तो यहाँ पर कोई बड़ी बात नहीं है। साथ में DIIS भी बाई कर रहे हैं और आज इन्होंने कितना चार हजार सात सौ चौवन करोड़ का माल खरीदा है। तो यहाँ पर क्या है, जो डर रहे थे ना, ठीक है, जिन्होंने ट्रेडिंग करी थी, जो यहाँ पर डर रहे थे वो ही बेच के निकले हैं और कोई बेच के नहीं निकला, इस चीज को समझिए, ठीक है। बल्कि उन्होंने जिन बेच के गिरावट करी है, ठीक है, उन्होंने इस चीज का फायदा उठाया है, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं हुआ। अगर if you are sitting in a stocks जो कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है, वहां पर एक अपॉर्चुनिटी है और कुछ नहीं है, ठीक है ना। आप मत सोचिएगा कि वो खत्म हो गया है, हेल्थ ब्रेक लूज हो गए हैं और ऐसा कुछ नहीं हुआ, दुनिया खत्म होने को नहीं आई है और stock MARKET में वो ते, तेजी भी खत्म नहीं हुई है। इस चीज को थोड़ा समझे यहाँ पर, बल्कि इससे ज्यादा तो माल यहाँ पर पहले बेच चुके थे, ठीक है, बट ये खरीद रहे थे, तो इक्विवेलेंट चलता हुआ नजर आ रहा है। तो आप यहाँ पर देखिए, जब बेच रहे थे तब बेच रहे थे, ठीक है, तब भी हम यहाँ पर ऊपर थे, और जब यहाँ पर बेच नहीं रहे, DIIS नहीं बेच रहा, एफ आईज नहीं बेच रहा, तो हमारी मार्केट कहाँ जाने वाली है? कहीं नहीं जाने वाली। Try to understand this thing, ठीक है। सबसे पहली बात यहाँ पर भी ये क्लियर हो गया होगा कि ना एफ आईज ने ज्यादा बेचा है ना DIIS ने बेचा है, बल्कि DIIS ने यहाँ पर खरीदा ही है। क्या कोविड की वजह से गिरा है? बिल्कुल भी नहीं। कोविड एक इवेंट था, ठीक है, आपने देखा था फर्स्ट जब लहर आई थी 2020 में गिरावट हुई थी अच्छी खासी, ठीक है। तो दोबारा सेकंड जब वेव आई थी क्या मार्केट गिरा था? नहीं गिरा था। तो इस वेव से कैसे गिर जाएगा जहाँ पर आ, कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर इस चीज से डरने की तो बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और पॉजिटिव चीजें देखो, यहाँ पर देखो ये इन्फ्लोज तो आ ही रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर ये भी होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर देखिए फेड यहाँ पर 2024 के एंड तक जो इनकी 5.1 जो यहाँ पर एस्टिमेट चल रहा है उसे और नीचे लाके, ठीक है ना, जो रेट कट की बात कर रही है, तीन रेट कट आने वाले हैं 2024 में, जो कि जिसकी वजह से 2000 जब टॉप बन गया था 2021 में, यहाँ पर आप देखोगे ना जब यहाँ पर मार्केट ने एक टॉप बनाया था, ठीक है, 2022 के लास्ट में, उसके बाद एक गिरावट होती हुई दिखाई दी थी, सारे शेयर गिरते हुए नजर आए थे। इस में इस बीच में रेट बढ़े थे, ठीक है, इस वजह से यहाँ पर तो वो रेट यहाँ पर कट होने वाले हैं, इसका ही अंदाज इसकी वजह से मार्केट ऑलरेडी टॉप पर है, ठीक है, और ये टॉप यहाँ पर खत्म नहीं होने वाला है। विजय केडिया सर हमेशा कहते हैं जो बियर मार्केट है वो छोटी हो गई है, बुल मार्केट बड़ी हो गई है, और इस बार का बुल मार्केट 2024 में तो बियर मार्केट नहीं आने वाली, ठीक है, जब तक कि कुछ ऐसा ना हो जो कि यहाँ पर किसी को अंदाजा ना हो, तो वो नहीं होने वाला, अदरवाइज यहाँ पर मार्केट सही चलने वाली है। तो डरने की तो सबसे पहली बात यहाँ पर खत्म हो जाती है, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता आपको डरना चाहिए। थोड़ी सी वीडियो लंबी होगी, मैं थोड़े से अब लेवल से रिलेटेड बातें कर देता हूँ। मैंने सारी पॉजिटिव चीजें आपको बता दी है, ठीक है। क्या आ, हमने निकले हैं? बिल्कुल भी नहीं निकले हैं। क्यों नहीं निकले हैं? क्योंकि देखिए हमारे चैनल का नाम है I am small cap investor, ठीक है। हम स्मॉल कैप में यहाँ पर डील करते हैं, तो मैं स्मॉल कैप से रिलेटेड बातें करूंगा, बट यहाँ पर बता देता हूँ कि यहाँ पर मुझे लगता है कि पाँच मिनट में मार्केट ओपन होने वाली है डो जोन्स, तो अगर ये ऊपर हो जाता है ओके, ठीक है ना, चलेगा, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। अब अगर ये गिरता है तो ज़्यादा नहीं गिरने वाला, इसी के आसपास आके, ठीक है, या इसके आसपास आके यहाँ से मार्केट रिवर्स होने वाली है। बिलीव मी यही होने वाला है और कुछ नहीं होने वाला। और गिरता भी है तो यहाँ इससे ज़्यादा नहीं गिरने वाला, और इससे ज़्यादा गिर जाए तो फिर यहाँ पर मैं कहूँगा कि निकल जाना, ठीक है। फिर यहाँ पर जब रिवर्स हो फिर ही आना, अदरवाइज मत आना, ठीक है। और यहाँ पर से गिरावट ज़्यादा होने नहीं वाली, टू बी वेरी फ्रैंक। मैं गलत भी हो सकता हूँ, मैं सही भी हो सकता हूँ, बट सही होने के चांसेस ज़्यादा है क्योंकि ऐसा ही होता आ रहा है। अब बात करते हैं यहाँ पर हमारे चैनल का नाम क्या है, स्मॉल कैप। तो हम स्मॉल कैप से रिलेटेड बातें कर रहे हैं। जब स्मॉल कैप से रिलेटेड बातें कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर आप देखिए ये गिरावट 3.63% की है, ये गिरावट हुई थी 4% की, ठीक है, 4% की गिरावट हुई थी आज से तीन महीने पहले। जब ये तीन महीने पहले गिरावट हुई थी, सेम तरीके का लॉस हुआ था, ठीक है। सब मेरे भी क्लाइंट थे, सब डर गए थे, और मैंने उनसे तब भी यही कहा था कि नहीं, डरने की जरूरत नहीं है, कुछ दिन वेट करिए, दिस विल ये ओवरकम हो जाएगा और ये मार्केट पॉजिटिव मार्केट है। क्यों? क्योंकि वो यहाँ पर आप देखोगे ब्रेकआउट होते हुए नजर आए थे, जो कि मैं अभी डो जोन्स की बात कर रहा हूँ कि अगर नीचे आया तो थोड़ा बहुत नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, ठीक है। ऐसी निफ्टी में बात करी थी और यही बात मैं अब कर रहा हूँ। यहाँ से भी आप देखोगे तेरह हजार से पंद्रह हजार होता हुआ नजर आया, और हमारे टारगेट क्या है, हमारे पंद्रह हजार छह सौ अड़तीस के टारगेट अभी भी बारह सौ पॉइंट की यहाँ पर जंप है, तो यहाँ पर ये टारगेट तो आने ही आना है। तो मुझे यहाँ पर नहीं नजर आता। जो ये गिरावट थी वो गिरावट हो गई है, ठीक है, अभी थोड़ी देर में पता भी चल जाएगा। और अगर गिरावट होती भी है, ठीक है, ये एक सपोर्ट है, अगर यहाँ पर इसे तोड़ भी देता है तो मुझे लगता है कि फिर थोड़ी बहुत और चार पर, तीन चार परसेंट इंडेक्स नीचे आ सकता है, आपके स्टॉक थोड़े और नीचे आ सकते हैं। जो चार पाँच परसेंट का लॉस है वो दस पंद्रह परसेंट तक आपका जा सकता है। पर दस परसेंट के जाने के बाद जब यहाँ पर तेजी होगी तो ये तेजी इसी तरीके से होने वाली है, याद रखिएगा। ऐसा नहीं होने वाला कि मार्केट खत्म हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर भी गिरावट हुई, इससे पहले यहाँ पर भी गिरावट हुई, बस थोड़ी बहुत गिरावट हुई और फिर इसके बाद बाउंस बैक। और जो ये यहाँ का भी लॉस था ना वो भी कुछ दिनों में रिकवर हो गया था, ठीक है। तो जब यहाँ का है तो यहाँ का लॉस भी रिकवर हो जाएगा। और एक चीज याद रखिए, जो भी स्मार्ट पर्सन बन रहा है ना, मैं देख रहा था ट्विटर पे, या मैंने इतना बेच दिया, मैं इतने प्रॉफिट में आ गया, मैं इसमें आ गया, ठीक है ना। जब ये, ये गिरावट हुई थी सेम उन्होंने तब भी किया था, क्या मुझे नहीं पता थी गिरावट होगी? डेफिनेटली पता थी गिरावट होगी, ठीक है। और वो गिरावट का अंदेशा मैंने यहाँ पर भी लगा लिया था, वो अंदेशा यहाँ पर भी लगा दिया। आरएसआई ओवरबॉट जोन में चल रही थी, वो पता चल रहा था कि यहाँ से गिरावट हो सकती है, बट निकलना कोई सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि निकलने के बाद आप तुरंत नहीं खरीदते, आप सोचते हो लेवल आने दो, ये शेयर को ऊपर आने दो, ये शेयर को नीचे आने दो, फिर बाइंग नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पर भी वेट किया था, तो यहाँ पर हम उनसे ऊपर चले गए थे, और सेम एज इट इज जिन्होंने आज बेचा है वो सोचेंगे कि अब ये शेयर को आने दीजिए, वो शेयर को आने दीजिए, मार्केट यहाँ पर और गिरेगा, मार्केट यहाँ पर हो, तो इस तरीके के उलझने चलती हुई नजर आएगी। आपके क्वेश्चंस घटने की जगह बढ़ते हुए नजर आएंगे। और वो रैली, जो ये रैली थी ना, वो उन्होंने भी मिस कर दी थी, ठीक है, बीच में पकड़ा। अब यहाँ पर हमने तो इस रैली का पूरा आनंद लिया है, ठीक है, और हमने यहाँ पर पैसे बनाए भी है, ठीक है। थोड़ा बहुत चला गया, दोबारा रिकवर हो जाएगा, दोबारा यहाँ से यहाँ पर जाएंगे, जब जाएंगे हाँ तो ये कर सकते हैं कि अगली बार से हम थोड़ा सा और आ, अपना प्रॉफिट जो मिलता रहे वो बुक करते चले, ठीक है। बट कोई परेशानी नहीं है, बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं है। जो पैसा है वो सारा का सारा यहाँ पर रिकवर होता हुआ नजर आएगा सबका, जो भी है जिन्होंने भी HOLD किया है। और मैं हमेशा, मैंने अपने क्लाइंटों को कह दिया स्विंग करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी तक हम क्या कर रहे थे, स्विंग कर रहे थे, अच्छे खासे रिटर्न छः सात आठ महीने में बनाए भी है, ठीक है, मोर देन फिफ्टी परसेंट रिटर्न बनाया है, बट स्टिल ठीक है, आ, मेरे जो क्लाइंट यहाँ पर इन्वेस्टिंग कर रहे थे वो यहाँ पर सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ दो सौ दो सौ परसेंट के रिटर्न। तो मैंने सीख लिया कि 2024 तो ये एटलीस्ट जब ये रेट कट होने वाले हैं, सब चीज़ पॉजिटिव न्यूज़ है, एफ आईज आ रहे हैं, इन्फ्यूज़ हो रहा है, तो 2024 में तो स्विंग ट्रेड बनता नहीं है। स्विंग ट्रेड है केवल इन्वेस्टमेंट का, और इन्वेस्टमेंट में भी कौन से शेयर जो स्टॉक्स फंडामेंटली और टेक्निकली दोनों स्ट्रॉन्ग है, और फंडामेंटली टेक्निकली कौन से स्टॉक स्ट्रॉन्ग है वो आपको जानना है तो आप हमारे इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो, साथ में काम कर सकते हो। बीच में एक एक दो दो वीडियो लाता रहता हूँ, वहाँ पर मैं आपको बताता रहता हूँ। बट स्टिल यहाँ पर भी देखिए, कल वीडियो बनाई थी सत्ताईस परसेंट, सत्ताईस रुपये वाले की, आज ही यहाँ पर सर्किट में लग गया था, बट स्टिल मार्केट में जब गिरावट थी तो ये भी कहाँ से बचेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से ही चलती है चीज़ें। ट्राई टू अंडरस्टैंड कि मार्केट किस तरीके से बिहेव करती है। जब आप इस चीज़ को समझोगे तो पैसा बनता हुआ नजर आएगा, अदरवाइज आप बार बार निकालोगे तो सही कहते हैं ब्रोकर के ही हाउस यहाँ पर घर बढ़ो भरोगे और कुछ नहीं। मैंने यहाँ पर स्विंग करते करते मुझे नहीं पता, मेरे ख्याल से पचास साठ हज़ार रुपये तो मैंने केवल ब्रोकर्स को यहाँ पर ब्रोकरेज दे दी स्विंग करते करते, ठीक है। बट कोई परेशानी नहीं है, वहाँ पर बना भी था, ठीक है, उससे ज़्यादा पैसा बना भी है, तो वो सब चीज़ है उसे हम अलग करते हैं। बट यहाँ पर देखिए ये मुझे नहीं लगता ज़्यादा गिरेगी, ठीक है। यहाँ पर अगर गिरता भी है तो थोड़ा बाउंस बैक दे जाएगी, सबसे पहली बात। दूसरी बात, निफ्टी मिड कैप की बात करें तो निफ्टी मिड कैप की बात करें तो निफ्टी मिड कैप देख सकते हो, ये भी यहाँ पर सपोर्ट पे चल रहा है। स्टिल यहाँ पर गिरता है तो मुझे लगता है तैंतालीस हज़ार छः सौ नब्बे के आसपास का एक सपोर्ट है, इधर से या तो बाउंस बैक या अगर गिरता है तो अगेन फिर यहाँ पर ये इस लेवल तक यहाँ पर आ सकता है, इस लेवल तक आएगा फिर अपॉर्चुनिटी बनेगी, ठीक है। और जब नीचे गिरेगा आपके stock stock by specific action होता है, ऐसा नहीं है कि ये भी गिरेगा तो आपके स्टॉक्स भी इस तरीके से गिरते हुए नजर आएंगे, नहीं हो। जो आज गिरावट थी वो सीवर गिरावट थी, इसके बाद गिरेगा तो एक परसेंट दो परसेंट इस तरीके से गिरते गिरते थोड़ा नीचे आ सकता है, जैसे कि मैं कह चुका हूँ दस से पंद्रह परसेंट, बट जब भागेगा तो उसी स्पीड से भागेगा, दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट की रैली बनाएगा अगर आपके स्टॉक यहाँ पर कैसे है, अच्छे है, अदरवाइज तो आ, मैं कुछ कह नहीं सकता, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे तो इसमें भी लगभग तीन परसेंट की यहाँ पर गिरावट थी, सपोर्ट के पास में चल रहे हैं, मुझे नहीं लगता यहाँ पर गिरावट है। ओवरबॉट जोन में मार्केट चल रहा था, अब यहाँ पर कूल ऑफ हो चुका है। और हम दो दिन कल ही हमने अपने क्लाइंट्स को भी यहाँ पर बताया था, थोड़ा सा ओवरबॉट है, ठीक है, यहाँ से गिरावट हो सकती है, वो गिरावट यहाँ पर हो गई है। बट निकलने की सलाह बिल्कुल नहीं थी, क्योंकि दो हज़ार चौबीस आपके पैसे डबल और ट्रिपल करने वाला है, जैसे कोविड के बाद हुए थे। निकलना बेवकूफ़ी होगी और कुछ नहीं, बाकी आपकी मर्जी है, आप अपने हिसाब से देखिएगा। बट डो जोन्स से रिलेटेड देख लेते हैं तो डो जोन्स में पचपन चौवन परसेंट की यहाँ पर पचास परसेंट के आसपास की यहाँ पर सॉरी पचास पॉइंट्स की यहाँ पर गिरावट यहाँ पर दिखाई दे रही है, साठ परसेंट की। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था ये थोड़ा सा नीचे आ सकता है, ठीक है ना, बट याद रखिएगा ये केवल थोड़ी सी गिरावट होगी, तो ये ओवरबॉट जोन में चल रहा है इस वजह से होगी, इसके बाद दोबारा भागता हुआ नजर आएगा, ठीक है ना। तो ये गिरावट तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, बट याद रखिएगा जब ये यहाँ से नीचे आएगा और फिर जब भागेगा ना तब ये मार्केट नहीं रुकने वाला। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखो। और सीखने का तरीका क्या है, यहाँ पर वीडियोस है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, नंबर को नोट कर लीजिए। साथ में काम करना है, स्टॉक्स जानना है कि कौन से भागेंगे, क्योंकि हर एक बुल मार्केट के लीडर अलग होते हैं, तो मैं आपको वो बताता हुआ नजर आऊंगा। So thank you so much, God bless.